तो बच्चों आज हम पढ़ेंगे अनुपात समानुपात, यानी English में इसको ratio and proportion, ratio and proportion बोलते हैं, ठीक है। पहले तो ये समझ लेते हैं कि ये RatioProportion कैसे हो, क्या होते हैं। ए, मैं आप लोगों को बिल्कुल बेसिक से पढ़ाऊँगा, अगर आपको मैथ आती है तो भी अच्छा है, क्योंकि ये जो क्वेश्चंस होंगे इसके ये जीरो से लेके हाई लेवल तक होंगे, ठीक है, लो लेवल से लेकर हाई लेवल तक के, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास होगी। और एक बार पढ़ने के बाद जब पूरा चीजें आप समझ जाएँगे, सारी चीजें समझ जाएँगे, तो आपको किसी भी एग्जाम में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। यानी अगर आप क्लास एट का एग्जाम दे रहे हैं तो उसमें भी आपको काफी हेल्पफुल होगा आपके लिए ये क्लास, और आपके जो एग्जाम है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, उसके लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। यहाँ पर हम क्वेश्चंस के जो तरीके हैं वो सीखेंगे कि कैसे उनको डेरिवेटिव तरीके से लगा सकते हैं और उनकी शॉर्ट ट्रिक्स क्या होंगी। तो ये हम सारी चीजें इसमें सीखेंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि अगर वीडियो स्किप करेंगे तो हो सकता है कि कुछ चीजें ऐसी मिस हो जाएँ जो आपके लिए काफी नुकसान हो जाती हैं ना। तो यहाँ पर हम अनुपात समानुपात के बारे में जान लेते हैं। ये अनुपात क्या होते हैं? अनुपात अगर हम Hindi के हिसाब से जाने तो इसका मतलब अगर एक ही तरह की राशियों का जो संबंध होता है उसे अनुपात कहते हैं। समझ में आया? नहीं समझ में आया कोई दिक्कत नहीं। अनुपात का मतलब यह होता है कि अनुपात से यह बात तय होती है कि एक राशि के इतना होने पर दूसरी राशि कितनी होगी। यानी अगर मान लो ए है कोई राशि तो दूसरी राशि क्या होगी, और यह होता है कि पहली और दूसरी राशि के इतना होने पर तीसरी राशि क्या होगी। ये वाला जो सिंबल है ना, ये इसी को अनुपात बोलते हैं। ये जो सिंबल है इसको अनुपात बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, अगर ये बात समझ में आती है तो ठीक है, नहीं समझ में आती तो कोई बात नहीं। देखो एग्जाम्पल से समझ लो, एग्जाम्पल क्योंकि डेफिनेशन लिखने के लिए एग्जाम में तो कभी नहीं आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या है कि जैसे अगर मान लो किसी चीज की लंबाई दी गई है, लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई, तीन चीजें, मान लो कोई कमरा है और उसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई दी गई। लंबाई मान लो दिया गया बारह मीटर, ठीक है, फिर चौड़ाई दी गई मान लो दस मीटर, और उसके बाद ऊंचाई जो है वो दी गई आठ मीटर। अब यहां पर ये सारी चीजें दी गई, ये सारे यूनिट दे, देखो सबकी राशियां समान है, ये भी मीटर है, ये भी मीटर है, ये भी मीटर है। क्लियर है बात। अब अगर हमें ये बताना हो कि इनमें अनुपात क्या होगा, अगर इनमें अनुपात बताना है तो इनमें अनुपात हम कैसे लिखेंगे? अनुपात हम लिखेंगे कि बारह अनुपात दस अनुपात आठ, ऐसे लिखेंगे तो ये अनुपात हो गया। अच्छा, एक चीज याद रखिएगा ना कि यूनिट सेम होनी चाहिए सबकी, जो इकाई है ये सेम होना चाहिए। यानी अगर मीटर में है पहला तो बाकी सारे के सारे मीटर में होने चाहिए, अगर एक किलोमीटर में है तो सारे के सारे किलोमीटर में होने चाहिए, अगर एक रुपए में है तो सारे के सारे रुपए में होने चाहिए। अगर एक रुपए में हो गया दूसरे पैसे में हो गया तो उसका हम रेशियो नहीं कर पाएँगे, ठीक है ना। जैसे अगर मान लो हमको रुपए ये दिया गया कि सौ रुपए और या तो ऐसे कर लेते हैं, दो रुपए बहुत बड़ी यूनिट हो जाएगी, दो रुपए और पचास पैसे। अगर हमें यह बताना हो कि इसका रेशियो क्या होगा तो ये नहीं लिख सकते हम कि दो अनुपात पचास, ये नहीं लिख सकते, ये गलत हो जाएगा क्योंकि ये रुपए में, ये पैसे में है। तो हम क्या करेंगे, या तो इसको रुपए में बदल लो भाई, या तो इसको पैसे में बदल लो। तो एक रुपए बराबर होता है दो सौ पैसे, ठीक है ना। तो ये हो गया पचास पैसे। अब ये भी पैसा, ये भी पैसा, अब ये रेशियो सही है। इसको लोएस्ट टर्म में भी लिख सकते हैं, जीरो से जीरो काट लो, फाइव वन जा फाइव, फाइव फोर जा ट्वेंटी, यानी इनका ratio four is to one का हो जाएगा। वही सेम चीज यहाँ पर है कि कमरे का जो लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई दी गई थी वो बारह अनुपाते आठ अनुपाते दस, यानी बारह मीटर, दस मीटर और आठ मीटर ये दिया था ना। तो इसका मतलब इसका जो अनुपात होगा वो बारह, दस और आठ का होगा, ठीक है। इसको चाहे शॉर्ट फॉर्म में लिख लो, शॉर्ट फॉर्म में देखो तो ये तीनों किससे विभाजित हैं, दो से विभाजित हैं, तो यानी दो छंग बारह, यहाँ देखो ऐसे लिख सकते हैं ना, दो छंग बारह, दो पंचे दस, दो चौक आठ, यानी छह अनुपाते पांच अनुपाते चार, इस तरह से इसको हम लिख सकते हैं। इसका मतलब यह है कि यदि लंबाई छह मीटर है तो चौड़ाई पांच मीटर है, तो ऊंचाई चार मीटर होगी। यानी लंबाई छह मीटर और चौड़ाई पांच मीटर तो ऊंचाई चार मीटर होगी। ये बात आ गई समझ में। यहाँ पर देखो कुछ बातें हम याद रख लेते हैं, जैसे अभी अभी मैंने एक बात बताई कि यहाँ क्या होता है कि इनका कोई मात्रक नहीं होता। जब भी अगर हमें लिखना है ना, जैसे देखो मीटर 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 ये दिया गया था, तो जब हम इसको अनुपात में लिखेंगे तो हमको ये लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है, ये लिखने की जरूरत नहीं है। एक चीज जान लो कि जैसे इसका मतलब क्या होता है अनुपात, जैसे अनुपात का ये सिंबल होता है ना ऐसे, जैसे लिखा है ए अनुपात बी, तो ये मेरे हिसाब से जब मैंने पहली बार पढ़ा तो मुझे ये लगा कि ये जरूर ही किसी बहुत ही आलसी मैथमेटिशियन ने बनाया होगा, क्योंकि ये बताया गया मुझे कि ये जो रेशियो का साइन होता है इसका मतलब होता है ए अपॉन बी, यानी इसको भाग करते हैं, है ना, ए बटे बी ऐसे लिखते हैं। तो मुझे ये लगा कि ये साइन कुछ ऐसे रहा होगा, ऐसे रहा होगा, और ये काम चोरी में उन्होंने इसको सिंबल दे दिया दो डॉट का केवल। बात आ गई समझ में। तो ये समझ लो कि जब भी अनुपात होता है ना तो अनुपात का मतलब होता है भाग। तो जब भी किसी चीज का अनुपात निकालना होता है तो इसका मतलब क्या होता है, भाग होता है। और किसी चीज का अनुपात दिया उसको हम उसके लोएस्ट टर्म में लिखते हैं, ठीक है। यहां पर देखो अगर मान लो कि कोई भी संख्या है, जैसे अनुपात है, अगर मान लो ये अनुपात आ गया, अगर हम इसे एक ही संख्या से गुणा करें, सबको एक ही संख्या से गुणा करें तो इनका अनुपात समान रहेगा। जैसे अगर मान लो इन सबको हम दो से गुणा कर दें, या इन सबको हम तीन से गुणा करें, या इन सबको हम चार से गुणा करें, तो सबका अनुपात सेम रहेगा, क्योंकि सभी उसी संख्या से विभाजित हो जाएंगी। जैसे ये दो से गुणा करो तो छह दूनी बारह, दो पंचे दस, दो चौक आठ, तीन से करो तो तीन छह अट्ठारह, तीन पचे पंद्रह और तीन चौक बारह। यानी अनुपात देखो तो सबका अनुपात क्या रहेगा, लोएस्ट टर्म में लिखने पर सबका अनुपात सेम रहेगा। यानी कहने का मतलब क्या है कि अनुपात को हम अगर सभी अनुपात को एक ही संख्या से हम गुणा कर सकते हैं, समझ में आ गई बात। यानी इनके अनुपात पे कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा, कोई भी असर नहीं पड़ेगा।
अगली चीज ये आती है, अच्छा मान लो कि अगर भिन्नात्मक अनुपात दिया हो, ये भी आ, ये आपके पेपर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर देखो, अगर मान लो कि कोई भिन्न संख्या दी गई, जैसे दिया गया कि एक बटे दो अनुपाते एक बटे तीन अनुपाते एक बटे चार, ये दिया गया। अब इसको अगर ये कहा जाए कि इसको सरल अनुपात में बदलो, सरल अनुपात का मतलब क्या है कि इसको इस फॉर्म में लिखो या इस फॉर्म में लिखो, तो हम क्या करेंगे? तो इसको लिखने का तरीका देखो क्या होगा। यहाँ पर जो भी अनुपात इसके जो हर होंगे, ठीक है, देखो हर देखो इनका, इनके जो डिनोमिनेटर यानी हर होंगे, इसका हम निकाल लेंगे लासा यानी एलसीएम। तो दो तीन और चार का लासा क्या होगा? अगर दो तीन और चार का लासा निकालो तो कितना हो जाएगा, दो तीन और चार, तो कितना हो जाएगा, दो एक के दो, ये हो गया तीन, फिर दो दूनी चार, फिर दो से हो गया एक, ये तीन और ये दो एक के दो, फिर तीन से करेंगे एक एक एक, यानी तीन दूनी छह दूनी बारह। तो यानी लासा कितना आ गया इनका, इनका लासा आ गया बारह, ठीक है, लासा आ गया बारह। अब क्या करेंगे, इन सबको हम बारह से गुणा कर देंगे, सबकी जितनी संख्या है सबको बारह से गुणा कर दो, बस ये सरल अनुपात हो जाएगा। दो कितना आसान है, एक बटे दो गुणे बारह अनुपाते एक बटे तीन गुणे बारह अनुपाते एक बटे चार गुणे बारह, ठीक, सबको कर दो, दो छंग बारह, तीन चौक बारह, चार तीन बारह, यानी ये अनुपात क्या हो गया, छह चार और तीन, छह अनुपाते चार अनुपाते तीन। समझ में आ गया। तो यहाँ पर देखो अगर भिन्न वाली संख्या होगी ना और उसको सरल अनुपात में बदलना होगा तो उनके जो डिनोमिनेटर्स होंगे यानी जो हर होंगे उनका लासा निकाल लेना और सबको गुणा कर देना उसी लासा से। जैसे हमने इसका लासा निकाला बारह, तो एक बटे दो को बारह से गुणा कर दिया, एक बटे तीन को बारह से गुणा कर दिया, एक बटे चार को बारह से गुणा कर दिया, सबको काट दो भैया क्योंकि लासा है तो सबसे कट भी जाएँगे, है ना। तो जो आएगा वो उसका सरल अनुपात होगा। समझ में आ गया? बहुत ही आसान है, बहुत आसानी समझ जाओगे, बस इसका एक एक कॉन्सेप्ट समझ लो, ठीक है। तो अपनी बुक के भी क्वेश्चन लगा लोगे, आपके स्कूल की जो भी बुक चलती होगी उसके भी क्वेश्चन लगा लोगे। अगर उसके क्वेश्चन नहीं लगते हैं, कोई प्रॉब्लम होती है क्वेश्चन को सॉल्व करने पे, तो आप मुझे व्हाट्सएप ग्रुप जो आपके लिए बनाया गया है, व्हाट्सएप लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वो व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। वहां पर अगर आप क्वेश्चन पूछेंगे ना तो वहां पे जो आपके साथ जो और भी तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स हैं वो भी आपकी हेल्प कर सकते हैं, और अगर उनसे नहीं मिलती तो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन रिलेटेड क्वेश्चन पूछिएगा, ठीक है। ये नहीं कि अगर आप यहाँ पर क्वेश्चन हम तैयारी कर रहे हैं कंपटीशन की और आप क्वेश्चन पूछ लो बीएससी का, एमएससी का, तो इस तरह से नहीं मजा आएगा। तो जिस जैसे टाइप का ग्रुप है उसी टाइप के क्वेश्चन पूछिएगा, केवल स्टडी रिलेटेड, ठीक है। तो इतना समझ में आ गया तो भाई समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक कर दो, रिस्पॉन्स जरूर किया करो। चलो हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अनुपात के देखो विभिन्न प्रकार होते हैं, अनुपातों के प्रकार होते हैं और इन प्रकारों के बारे में हम पढ़ लेते हैं कि कौन कौन से प्रकार होते हैं। तो इनमें देखो पहला तो होता है अनुलोम अनुपात।
अनुलोम अनुपात क्या होते हैं? अनुलोम अनुपात होते हैं जैसे कि मान लो दो राशियाँ हैं, कोई भी दो राशियाँ हैं और वो एक दूसरे से इस तरह से रिलेशन रखते हो कि अगर एक बढ़ जाए तो दूसरी भी बढ़ जाए, या फिर एक घट जाए तो दूसरी भी घट जाए। बात आ गई समझ में? जैसे मान लेते हैं कि एक होता है चाल दूरी बराबर, क्या होता है? दूरी बराबर चाल गुणे समय। ये सूत्र देखो, दूरी बराबर चाल गुणे समय। समझना बात? नहीं समझ में आएगी तो भी बताइएगा। तो दूरी बराबर चाल गुणे समय, यहाँ पर क्या है? यहाँ पर क्या होता है कि अगर मान लो इसमें चाल को बढ़ाओ, अगर चाल को बढ़ाओगे तो उतने ही समय में ज्यादा दूरी तय होगी। अगर मान लो समय निश्चित कर दो, समय मान लो एक घंटा कर लो, समय मान लो एक घंटा कर लो, तो एक घंटे में अगर मान लो चाल जो है ये पाँच किलोमीटर प्रति घंटा हो, तो यानी एक घंटे में ये पाँच किलोमीटर जाएगा, सही है। अगर ये दस चाल बढ़ा लो, दस किलोमीटर चाल बढ़ा लो, दस किलोमीटर प्रति घंटा कर लो, तो ये दूरी भी क्या होगी, ये भी तो बढ़ जाएगी, दस किलोमीटर जाएगी एक घंटे में। बात आ गई नहीं समझ में? यानी कहने का मतलब यह है कि अनुलोम अनुपात क्या होते हैं कि अगर एक चीज को बढ़ाओ तो दूसरी चीज भी बढ़ जाए, है ना। पहले वाली राशि को बढ़ाओ तो दूसरी भी बढ़ जाए, पहले वाले को घटाओ तो दूसरी भी घट जाए। तो इस तरह के जो अनुपात होते हैं इनको बोलते हैं अनुलोम अनुपात। ये बात आ गई समझ में? कोई दिक्कत हो तो बताइएगा जरूर। फिर देखो प्रतिलोम अनुपात क्या होते हैं। प्रतिलोम अनुपात ये होते हैं कि जैसे मान लो कि एक राशि है और उसको अगर बढ़ाओ तो दूसरी वाली राशि घट जाए। एक राशि है, अगर उसको बढ़ाओ तो दूसरी वाली राशि घट जाए। जैसे मान लो कि कोई काम है, है ना, कुछ लोग हैं, मान लो कि कुछ लोग हैं और उनके लिए कुछ दिनों का काम है, ठीक है। मान लो कि अगर दस लोग हैं, किसी काम को बीस दिन में पूरा करते हैं, मान लेते हैं कि अगर दस लोग हैं किसी काम को बीस दिन में पूरा करते हैं। अगर यहाँ पर सपोज करो कि हम यहाँ लोगों की संख्या घटा दें तो दिन क्या होगा, कम लगेगा या ज्यादा? भाई जाहिर सी बात है ज्यादा लगेगा, है ना। अगर आप लोगों ने मजदूरी देखी हो, घर में अगर काम लगाओ तो देखो, अगर कोई काम करना होता है ज्यादा लोग, जैसे मान लो घर में कोई फंक्शन हुआ, खाना बनाना है, तो वहाँ पर अगर केवल मम्मी अकेले खाना बनाती हैं तो उनको ज्यादा टाइम लगेगा। लेकिन अगर मम्मी के साथ दीदी भी मिल गई, बुआ भी मिल गई, मौसी भी मिल गई, सब लोग एक साथ मिलके किसी ने सब्जी बना ली, किसी ने रोटी बना ली, किसी ने मतलब चावल बना लिया, तो सबका देखो तो यहाँ पर जो समय होगा वो समय क्या होगा, कम हो जाएगा। यानी कहने का मतलब क्या है कि इस तरह की जो राशि अगर एक को बढ़ाया जाए तो दूसरी घट जाए, और या फिर एक को अगर घटाया जाए तो दूसरी बढ़ जाए। तो इस तरह के जो संबंध होते हैं उन्हें क्या कहते हैं, प्रतिलोम अनुपात कहते हैं। समझ में आ गया? कोई डाउट हो तो बताइएगा जरूर। तो ये हो गया अनुलोम और प्रतिलोम, क्लियर हो गई ना बात। फिर आते हैं मिश्रित अनुपात पे, ठीक है। मिश्रित अनुपात क्या होते हैं भैया? मिश्रित अनुपात ये होते हैं जैसे दो या दो से अधिक अनुपात हो, दो या दो से अधिक अनुपात हो, ठीक है। और फिर उनको क्या करें कि उनमें जो प्रथम पद का गुणनफल और द्वितीय पदों का गुणनफल होता है ना, उसे मिश्रित अनुपात कहते हैं। अब पूछो ये कैसे भाई? जैसे मान लो कि हमारे पास संख्या अनुपात दिया गया और अनुपात हो गया तीन अनुपाते एक, फिर दिया गया एक अनुपाते दो और फिर दिया गया चार अनुपाते तीन। अब इसका मिश्रित अनुपात क्या होगा? क्वेश्चन ऐसे आता है ना तो ये पूछता है कि इसका मिश्रित अनुपात क्या होगा। तो मिश्रित अनुपात क्या है कि इसका इसका और इसका गुणा कर लो और अनुपात करके फिर इसका इसका और इसका गुणा कर लो। बात आई समझ में? तो यहाँ पर हो जाएगा तीन गुणे एक गुणे चार, फिर अनुपात कर लो एक गुणे दो गुणे तीन, ये कर लो। अब इसका अनुपात क्या हो जाएगा? चार तीन बारह, और ये कितना हो जाएगा? तीन दूनी छह, यानी बारह। इसका मिश्रित अनुपात क्या हो गया? इन तीनों का मिश्रित अनुपात क्या हो गया? बारह अनुपात छह। इसको चाहे तो भैया साठ फॉर्म में लिख लो, तो किससे कटेगा? छह के छह छह दूनी बारह, यानी दो अनुपात एक। अभी अभी क्या बताया था कि अनुपात का मतलब क्या होता है? भाग होता है ना, तो बारह अनुपात छह का मतलब बारह बट्टे छह, तो छह के छह छह दूनी बारह, यानी दो अनुपात एक। समझ में आ गई बात? तो दो अनुपात एक हो गया। उसके बाद आते हैं वर्गानुपात पे, समझना है ना। इस तरह के भी क्वेश्चन आते हैं, कुछ यूनिट दे दी जाती है, कुछ अनुपात दे दिए जाते हैं, और ये पूछ लेते हैं कि भैया इसका वर्गानुपात क्या होगा। ठीक, तो इसका वर्गानुपात निकालने का तरीका क्या होगा, सोचो और बताओ। तो भाई देखो वर्गानुपात, तो वर्गानुपात का मतलब जैसे नाम से ही लग रहा है कि वर्ग अनुपात, वर्ग अनुपात, तो इसका मतलब क्या होता है कि वर्ग अनुपात में जैसे मान लो कि कोई अनुपात दिया है किसी, है ना, तो उसके जो पद होंगे, तो प्रत्येक पदों से, पदों के वर्गों से जो बना अनुपात होगा उसे वर्गानुपात कहते हैं। नहीं समझ में आता तो ये समझो, जैसे मान लो कि कुछ दिया गया चार अनुपात पांच, अब ये कहा गया कि इसका वर्गानुपात बताओ भाई, तो इसका वर्गानुपात क्या हो जाएगा, एक बार चार का वर्ग कर लो और फिर अनुपात पांच का वर्ग कर लो। बताओ बात आई समझ में? एक बार चार का वर्ग कर लो फिर पांच का वर्ग कर लो, तो चार का वर्ग कितना हो जाएगा सोलह, और पांच का वर्ग क्या हो जाएगा पच्चीस, यानी चार अनुपात पांच का वर्गानुपात क्या हो जाएगा सोलह अनुपात पच्चीस। क्लियर हो गई बात? मैं देखो बहुत ही आसानी से सारी चीजें आपको बता दे रहा हूं ताकि किसी तरह की कोई कंफ्यूजन न रह जाए, ठीक है। फिर भी कोई दिक्कत होगी तो व्हाट्सएप पे पूछ लेना, ठीक है, यहाँ पर बीच में नहीं, क्योंकि हो सकता है कुछ लोगों की समझ में आ रहा हो और कुछ लोगों की समझ में ना आ रहा हो, तो जिनको समझ में नहीं आ रहा होगा वो व्हाट्सएप पे आ जाओ, वहां पे पूछ लेना, मैं बता दूंगा, ठीक है। चलो फिर आगे देखते हैं। फिर आता है आधानुपात। अब देखो बात भैया, आधानुपात यानी इसको बोलते हैं सब डुप्लीकेट रेशियो, आधानुपात सब डुप्लीकेट रेशियो। इसका मतलब क्या होता है कि मान लो कि अनुपात है तो किसी अनुपात के प्रत्येक पद के वर्गमूलों में जो अनुपात होता है ना उसे आधानुपात कहते हैं। वर्गानुपात वर्ग का अनुपात और आधानुपात वर्गमूल का अनुपात। बात आई समझ में? जैसे मान लो दिया गया कोई संख्या नौ अनुपात सोलह, ठीक है, यहां पर कोई ऐसी संख्या दी होगी जिसका वर्गमूल निकाल लो। अब अगर ये पूछा जाए कि इसका आधानुपात क्या होगा तो इसका हो जाएगा अंडर रूट नौ अनुपात अंडर रूट सोलह। बताओ, बात आ गई समझ में? तो जब भी आधा अनुपात पूछेगा तो इसका मतलब ये क्या हो जाएगा कि इसका वर्गमूल का अनुपात, ठीक है? तो नौ किसका वर्ग है? तीन का। और सोलह किसका वर्ग है? चार का। यानी नौ अनुपात सोलह का आधा अनुपात क्या हो जाएगा? तीन अनुपात चार। समझ में आ गया? चलो फिर आगे देखो, तिहरा अनुपात। ये क्या होते हैं भाई? तिहरा अनुपात। तिहरा अनुपात का मतलब होता है कि किसी अनुपात के प्रत्येक पदों के घन से बना, वर्गानुपात वर्ग से बना, आधा अनुपात स्क्वायर रूट यानी वर्गमूल से बना, तिहरा अनुपात मतलब घन से बना, ठीक है। जैसे मान लो तीन अनुपात चार दिया गया, अब ये कहा गया कि बताओ भैया इसका तिहरा अनुपात क्या होगा, तो इसका तिहरा अनुपात क्या हो जाएगा? इसके घन का अनुपात। जैसे तीन है तो इसका तीन का घन अनुपात चार का घन, समझ में आया कि नहीं आया? तो यहाँ पर हो जाएगा तीन का घन कितना हो जाएगा, अगर तीन का क्यूब करोगे तो तीन का क्यूब हो गया सत्ताईस, और चार का क्यूब करोगे चार चौक सोलह चौको चौसठ, यानी तीन अनुपात चार का अगर तिहरा अनुपात पूछे तो यानी ट्रिप, ट्रिप्लिकेट रेशियो, तो ट्रिप्लिकेट रेशियो क्या हो जाएगा twenty seven is to sixty four, यानी सत्ताईस अनुपात चौसठ। देखो अगर हिंदी मीडियम के हो तो ठीक है, आसानी समझ जा रहे हो, अगर English मीडियम के हो तो कमेंट करके जरूर बताओ, क्योंकि फिर अगली क्लास में मैं इंक्लूड करूँगा कि English के भी आपके मतलब लैंग्वेज जो भी होगा English में भी समझाने के लिए कोशिश करूँगा, ठीक है। चलो फिर आगे आ जाते हैं। यह होता है फिर तिहाई अनुपात। समझो बात भैया, तिहाई अनुपात आ गया। तिहाई अनुपात का मतलब हो गया सब ट्रिप्लिकेट रेशियो। तो कहने का मतलब क्या है कि अगर कोई संख्या दी गई हो, जैसे मान लो चौसठ अनुपात एक सौ पच्चीस दिया गया और ये कहा गया भैया इसका बताओ तिहाई अनुपात क्या होगा, तो इसका तिहाई अनुपात क्या हो जाएगा, तो इनके घन मूलों का यानी क्यूब रूट, तो इनके जो घन मूलों का अनुपात होता है वही तिहाई अनुपात कहलाता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा सब ट्रिप्लिकेट रेशियो। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, चौसठ है तो चौसठ का क्यूब रूट, यानी ऐसा लिखेंगे ना क्यूब रूट चौसठ, फिर अनुपाते ये हो जाएगा क्यूब रूट एक सौ पच्चीस। बताओ बात आ गई समझ में। तो चौसठ किसका है क्यूब है, चार का, चार चौक सोलह चौको चौसठ, एक सौ पच्चीस किसका है, पांच का, यानी चौसठ अनुपात एक सौ पच्चीस का तिहाई अनुपात यानी सब ट्रिप्लिकेट रेशियो क्या होगा, चार अनुपात पांच। बताओ इतने में कोई दिक्कत हो तो बताइए यहाँ तक, है ना। इतना सा, इतनी सारी चीजें आपको ना तो किसी वीडियो में बताया गया होगा और ना ही जो आप बुक पढ़ रहे होंगे उस बुक में होगा। यहाँ पर किसी भी तरह के क्वेश्चन आएँगे ना, बिल्कुल गारंटी है कि आप क्वेश्चन देखते ही सॉल्व कर दोगे। तो मैथ में तो बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना कि मैथ के क्वेश्चन हो पाएँगे या नहीं हो पाएँगे, सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा, बिल्कुल दिमाग से टेंशन निकाल दो, सिलेक्शन बिल्कुल पक्का होगा, ठीक है। बस केवल यही है कि बेसिक चीजें एकदम समझ लो, कहीं से भी कुछ भी चीजें मिस ना होने पाए। इतनी बात आ गई समझ में। चलो फिर आगे चलते हैं। आगे देखो फिर क्या है, तो देखो, हम लोगों ने अनुपात समझ लिया, अनुपात कितने तरह के होते हैं ये भी समझ लिया, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा, समानुपात के बारे में पढ़ लेते हैं। तो समानुपात क्या होता है? समानुपात जिसको बोलते हैं हम प्रोपोर्शन। क्या बोलते हैं? प्रोपोर्शन। तो यहाँ लिख लेते हैं भैया पहले proportion, P R O P O R T I O N, proportion. Proportion. अब ये समझो भैया ये क्या होते हैं, प्रोपोर्शन क्या होते हैं। प्रोपोर्शन में होता है ये अगर मान लो कि दो अनुपात हैं और वो परस्पर समान हो, ठीक है, दो अनुपात हो और वो परस्पर समान हो तो उनके जो चारों पद होते हैं वो समानुपात कहलाते हैं। जैसे इसको हम किस फॉर्म में लिखते हैं, अगर नहीं, जैसे लैंग्वेज अगर नहीं समझ में आती तो कोई दिक्कत नहीं है, लैंग्वेज से कोई मतलब है ही नहीं, क्योंकि हम लोगों को वहाँ डेफिनेशन तो लिखनी नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि ऐसे लिखते ना, ए अगर ऐसे लिखा हो, ए अनुपाते ए अनुपाते B is equal to C अनुपाते डी, ठीक। अगर ऐसे लिखा हो कि ए अनुपाते B is equal to C अनुपाते डी, ये लिखा है, तो इसका मतलब ये होगा कि ये जो ए बी सी डी होंगे ये समानुपाती कहे जाएँगे, ए बी सी डी ये समानुपाती कहे जाएँगे। अब ये सोच रहे होगे कि भैया इसका क्या मतलब है, इसको हम ऐसे कैसे लिख सकते हैं, जैसे इसको हम किसी कामचोर ने बनाया ना, मैंने बताया ना कि बहुत ही आलसी मैथमेटिशियन थे जिन्होंने इसको बनाया, उन्होंने इसको भी चेंज कर दिया। इसको क्या किया, इसको और शॉर्ट कर दिया। इसको किस तरह से लिखा इन्होंने, इसको लिखा ए अनुपाते बी समानुपात सी अनुपाते डी। अब देखो समझो, ये वाला देखो जो सिंबल है ये, यही समानुपात है, ठीक है, यही समानुपात, इसको इस तरह से लिखा जाता है। यहाँ पर जो बी और सी हैं ये दोनों, इनको कहा जाता है मध्य पद, क्या जाता है, मिडिल टर्म, मध्य पद या मिडिल टर्म कहा जाता है, ठीक है। और ये जो ए होगा, जो ए है इसको कहा जाता है बाह्य पद, ठीक है। ए जो होगा इसको, ए और डी को क्या बोलते हैं, बाह्य पद, ये हो जाएगा, इसको बोलेंगे बाह्य पद, और जो डी होगा इसको भी बोलते हैं बाह्य पद। बो, बोलो समझ में आया। यहाँ पर क्या होता है, जो अंदर वाले दोनों होते हैं ना, जो बी और सी, इसको बोलेंगे मध्य पद, और जो दोनों बाहर बाहर हैं तो इसको हम बोल देते हैं बाह्य पद यानी आउटर टर्म। बात आई समझ में इतनी। यहाँ पर क्या होता है, इनका मतलब क्या होता है, ये जब भी होते हैं ना तो ये जो डी होता है, ठीक है, जो ये डी होता है इसको चतुर्थानुपाती बोलते हैं, ठीक है, फोर्थ टर्म। ये जो होता है इसको चतुर्थानुपाती बोलते हैं। समानुपात का जो एक शर्त होती है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ये है, इसको नोट कर लीजिएगा। क्या होता है कि जो ये मध्य पद होते हैं ये दोनों, इनका गुणनफल क्या हो जाएगा, मध्य पदों का गुणनफल, मध्य पदों का गुणनफल बराबर क्या हो जाएगा? बाह्य पदों का गुणनफल बराबर बाह्य पदों का गुणनफल। ये समझ लो बात, इस पर क्वेश्चन ज़रूर आएँगे, बाह्य पदों का गुणनफल। एकदम कंफर्म जान लो कि इस पर ही क्वेश्चन आपको मिलने हैं। क्या बोलता है क्वेश्चन? क्वेश्चन इस तरह देता ना कि जब भी कोई क्वेश्चन आए, जब भी कोई क्वेश्चन आता है तो यहाँ पर इनके कहने का मतलब ये हो जाता है कि यहाँ में दो, कोई तीन दे दिया मान लो, ये हमारा गायब कर दिया। तो इसने कहा कि ये बी बताओ कितना होगा, या फिर हो सकता है इन दोनों तीनों को दे दे, सी गायब कर दे, तो पूछे बताओ सी कितना होगा। तो ये समझ लो कि इनके जो मध्य पद होते हैं इन दोनों का गुणनफल बराबर इन दोनों पदों का, यानी ये बाह्य पदों का गुणनफल होता है। मैं आगे क्वेश्चन बताऊँगा इस पे कि क्वेश्चन किस तरह से होंगे, अभी केवल बेसिक कॉन्सेप्ट हम लोग समझ रहे हैं, ठीक है। फिर आता है विततानुपात। अब देखो थोड़ा अजीब लग रहा है नाम ना, हो सकता है कभी पढ़े भी ना हो। English में इसको बोलते हैं कंटिन्यू प्रोपोर्शन। कंटिन्यू प्रोपोर्शन का मतलब होता है कि इसमें तीन राशियाँ इस प्रकार की हो कि पहली राशि अनुपात है दूसरी राशि बराबर दूसरी राशि सी अनुपात है तीसरी राशि। यानी कहने का मतलब यह है कि ऐसे लिखते हैं कि ए अनुपात बी बराबर बी अनुपात सी। यहाँ पर क्या था, बी और सी था, यहाँ पर यहाँ दोनों जगह पे बी होगा, ठीक है, तब भी कंडीशन वही लगेगी। इसको भी उसी तरह से लिखते हैं, तब भी कंडीशन वही लगेगी। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, बी इंटू बी करोगे कितना हो जाएगा, बी स्क्वायर, और ए इंटू सी करोगे तो हो जाएगा ए सी, यानी बी स्क्वायर बराबर ए सी हो जाएगा। अब हमें बी का मान अगर निकालना होगा तो स्क्वायर उधर जाएगा तो रूट बन जाएगा, तो बी सी बराबर अंडर रूट ए सी हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ गई बात। यहाँ पर ये जो बी होगा ना, इसको बोलते हैं यहाँ से ए, ए बी सी से मध्यानुपाती, ठीक है। यहाँ पर क्या है कि ए बी को मध्यानुपाती कहते हैं, ये बी जो है इसी को बोलते हैं मध्यानुपाती। अब क्वेश्चन क्या ऐसे आता है, क्वेश्चन क्या आता है, जैसे मान लो कोई संख्या दी गई, जैसे यहाँ पर हमको ये दे दिया गया कि पांच, देखो क्वेश्चन समझना, ठीक है, यहाँ पर दिया गया कि दो अनुपाते ऐसे दिया गया, ठीक, फिर यहाँ पर ऐसे प्रोपोर्शन दे दिया गया, यहाँ पर कोई संख्या दे दी गई, यहाँ पर, यहाँ पर मान लो लिख दिया गया पांच, फिर यहाँ अनुपाते हो गया मान लो, मान लेते हैं चार, चलो कुछ भी मान लो। तो यहाँ पर क्या होता है कि हमें कोई संख्या निकालनी है तो इन दोनों का गुणनफल, यहाँ मान लो एक्स है बराबर इन दोनों का गुणनफल होगा, यानी कहने का मतलब क्या है कि एक्स गुणे पांच बराबर इन दोनों का गुणनफल यानी दो गुणे चार। बताओ समझ में आया? तो x बराबर कितना हो जाता है, दो गुणे चार बटे पांच। वैसे मैंने केवल एग्जाम्पल के लिए बताया, कोई यहाँ ऐसी संख्या होगी जो इससे विभाजित हो जाए तो हो जाएगा दो चौक आठ, आठ बटे पांच, यानी x का मान क्या होगा यहाँ पर कितना हो जाएगा, आठ बटे पांच हो जाएगा। समझ में आया? ऐसे ही यहाँ पर कोई भी क्वेश्चन अगर पूछता है कि यहाँ पर भैया बताओ कोई यहाँ पर दोनों संख्याएँ सेम है, जैसे ये कह दिया गया कि दो दे दिया गया और यहाँ पर कोई संख्या गायब कर दी गई, फिर समानुपाती लगा दिया गया, यहाँ पे कोई संख्या गायब कर दी गई, फिर पाँच दे, अनुपाते पाँच दे दिया गया। बताओ, बात आ रही समझ में? इस तरह अगर दिया गया तो हम क्या करेंगे, तो सीधा यही फॉर्मूला लगा देंगे, अंडर रूट ये गुणे ये, यानी हो जाएगा अंडर रूट दस। बताओ समझ में आया? इन अंडर रूट इन दोनों का गुणा, तो यहाँ पर हो जाएगा कितना, अंडर रूट दो गुणे पांच। बताओ समझ में आया? तो ये हो जाएगा अंडर रूट दस, ये हो जाएगा इसका आंसर। बताओ समझ में आया? आगे मैं क्वेश्चन करवाऊंगा, नहीं समझ में आता है तो आगे क्वेश्चन करवाऊंगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखो हम कितने तरह के क्वेश्चन यहाँ पर हम लगा सकते हैं, इससे कितने तरह के क्वेश्चन इसमें बनते हैं ये चीज समझ लो। तो कितने तरह के क्वेश्चन जैसे इसमें हो जाएगा तो कितने तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं भैया, इसमें नौ तरह के क्वेश्चन बनेंगे आपके, ठीक है। और नौ तरह के क्वेश्चन मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो यहाँ पर क्या, जैसे पहला क्वेश्चन है समानुपात पर आधारित प्रश्न बन सकते हैं, अनुपाती संख्याएं ज्ञात कर, ज्ञात करने के लिए, अनुपातों का मान ज्ञात करना, जोड़ घटाव पर आधारित प्रश्न होंगे, समानु-, अनुपात समानुपात के, संख्याओं पर आधारित प्रश्न होंगे, सम्मिलित अनुपात या खंडित अनुपात ज्ञात करने के लिए आएंगे, अनुपाती विभाजन पर आधारित प्रश्न होंगे और सिक्कों पर आधारित प्रश्न होंगे और उसके साथ साथ आय व्यय पर आधारित प्रश्न होंगे। ये दोनों तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगे आपके लिए, ठीक है। वैसे इंपॉर्टेंट तो सारे हैं, लेकिन ये दोनों आपके क्लास एट के हिसाब से भी बहुत कई क्वेश्चन है आपके। अगर एनसीईआरटी बुक होगी तो एनसीईआरटी में उसके क्वेश्चन मैं आगे लगवाऊंगा और यहाँ इसमें भी इस तरह के क्वेश्चन होंगे। तो खैर अब हम आगे हम पढ़ेंगे और इसके संबंधित क्वेश्चन करेंगे। जैसे अगर मान लो कि अगर आज मैं एक क्वेश्चन देखूं, एक क्वेश्चन देखूं, है ना, एक क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। फिर देखो जैसे मान लो कि एक संख्या दी गई और वो संख्या है तीन अनुपाते पांच। देखो क्वेश्चन समझना, क्वेश्चन दिया गया कि तीन अनुपाते पांच समानुपाते इक्कीस अनुपाते ये, यानी यहां हमको ये मान निकालना है ना। ये केवल आपको समझाने के लिए एक क्वेश्चन करवा दूं, मैं आगे इसके क्वेश्चन करवाऊंगा कि कितने भी तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं, सारे क्वेश्चन मैं आपको करवा दूंगा। अब जैसे ये समानुपात पर आधारित प्रश्न है, पहला टॉपिक क्या था, समानुपात पर आधारित प्रश्न, तो ये उसी टॉपिक का क्वेश्चन है, तीन अनुपाते पांच समानुपाते इक्कीस अनुपाते क्या होगा। तो मैंने अभी समानुपात में आपको यही पढ़ाया ना, यहाँ पर देखो ये वाला टॉपिक, तो यही सेम चीज ये हमको यही फॉलो करना है। क्या हो जाता है कि मध्य पदों का गुणनफल बराबर बाह्य पदों का गुणनफल। तो यहां पर भाई देखो मध्य पद कौन कौन से हैं, मध्य पद ये दोनों हैं और बाह्य पद क्या है, ये दोनों हैं, ठीक है। तो यहां पर हम मान लेते हैं कि एक्स है, यहां पर मान लेना है एक्स है, तो बाह्य पदों का गुणनफल ये हो जाएगा तीन गुणे एक्स, ठीक है, और आंतरिक पदों का गुणनफल तो ये हो जाएगा पांच गुणे इक्कीस। समझ में आ गया। अब हमें एक्स का मान निकालना है, तो यहां पर क्या है, ये गुणा है एक्स का तीन, इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, भाग हो जाएगा, तो x बराबर हो जाएगा पांच गुणे इक्कीस बटे तीन। बताओ ये बात समझ में आई। तो तीन इक्के तीन, तीन सत्ते इक्कीस, तो कितना हो जाएगा सात पचे पैंतीस, ठीक है। तो इसका आंसर कितना हो गया, पैंतीस हो गया। भाई बहुत ही आसानी सॉल्व हो गया। तो इस तरह के क्वेश्चन आपके पेपर में आएंगे। एक क्वेश्चन मैं दे देता हूं, तो ये करके बताइएगा कि इसका आंसर कितना होगा। क्वेश्चन है एक दशमलव दो अनुपाते तीन दशमलव पांच समानुपाते, यहाँ क्वेश्चन मार्क है, अनुपाते चौदह। अब ये क्वेश्चन देखो भैया, इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। तो इसके आगे के जो क्वेश्चन है वो कल करेंगे, लेकिन अभी फिलहाल इतना करना है कि ये क्वेश्चन सॉल्व करके इसका आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर बताओ। और English में अगर दिक्कत हो रही है कि आप English मीडियम के स्टूडेंट हो तो अगली क्लास से English और Hindi दोनों में बाइलिंगुअल पढ़ाऊंगा, तो बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना, ठीक है। चलो इसका आंसर दो कमेंट बॉक्स में फिर।